नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit में। तो दोस्तों, चीन से एक बड़ा अपडेट आ चुका है और कुछ ऐसी हालत होने वाली है कि ये देखिएगा वर्ल्ड के बैंकिंग सेक्टर पर अब इंपैक्ट करने वाली अपडेट है। यानी कि वर्ल्ड का बैंकिंग सेक्टर, फिर वर्ल्ड की जीडीपी पे इंपैक्ट पड़ेगा, फिर देखिएगा स्लो डाउन से रिलेटेड बड़ी अपडेट आ सकती है और रियल एस्टेट तो आप समझ सकते हो कितना बड़ा सेगमेंट है चाइना का, जिससे देखिएगा बहुत सारे सेगमेंट इंडिया के भी जुड़े हुए हैं, उस पे भी इंपैक्ट पड़ सकता है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं कि कुछ एक और कंपनी आपको याद होगा, अगर if you remember, अगर आप लगातार मार्केट में रहते तो एवर ग्रैंडे का नाम आपने सुना होगा। एवर ग्रैंडे का जब क्राइसिस हुआ था चाइना में तो stock market पे बहुत बुरा असर पड़ा था। वो एक stock market की बात नहीं कर रहा हूं, विश्व के stock market पे, क्योंकि ये चाइना की सबसे बड़ी रियल एस्टेट कंपनी थी। इसने विश्व भर से क्या ले रखा था, लोन ले रखा था विश्व भर से, और ये कोलैप्स होना शुरू हुई जब देखिएगा जीरो कोविड पॉलिसी आई चाइना में। और आपको पता है कोलैप्स होने के बाद जितनी भी देखिएगा डिफरेंट डिफरेंट बैंकों ने इनको जितनी जितनी फाइनेंस किया था उन पे इंपैक्ट पड़ा, उनकी इकॉनमी इस पे इंपैक्ट पड़ा। और एवरग्रैंडे देखिएगा आपको पता है बहुत बड़ा कंज्यूमर भी था जो जीडीपी में पार्टिसिपेट करता है। रियल एस्टेट जो चाइना की वो 25% है, 2% जीडीपी का बना के देता है रियल एस्टेट केवल। तो आप समझ सकते हैं कि ये बड़ी बात है। तो ऐसे में तो यहाँ पे बड़ा अपडेट 25% मतलब जीडीपी में बना के देता है। तो आप समझ सकते हैं कि एवर ग्रैंडे जस्ट एक रियल एस्टेट था तो उसके बाद विश्व के stock market पे असर पड़ रहा था। अब देखिएगा फिर से रियल एस्टेट का संकट दिखने लगा है चीन में और गायब होने लगे हैं बड़े अधिकारी। तो एक और कंपनी फिर से देखिएगा ठप हो सकती है रियल एस्टेट की चाइना की, और अगर ऐसा होता है तो जल्दी देखिएगा सारे बैंक्स में देखिएगा इंपैक्ट पड़ेगा, चाहे वो अमेरिका का हो, चाहे वो इंडिया का हो, चाहे वो अदर इकोनॉमीज का हो। तो चीन में रियल एस्टेट सेक्टर का संकट बहुत तेजी से गहरा रहा है और आपको इसको सीरियस इसलिए लेना चाहिए क्योंकि China is the biggest consumer of real estate. आपको पता है रियल एस्टेट में बहुत सारी चीज लगती हैं, सीमेंट, मेटल, पाइप्स और ना जाने क्या-क्या। तो ऐसे में अगर इनका रियल एस्टेट वर्क नहीं करता तो वर्ल्ड कंज्यूमर डिमांड भी देखिएगा बहुत कम हो जाएगी और इनके बैंकिंग सेक्टर चपेट में आने वाले हैं। और ये जस्ट अभी की अपडेट है। आपको पता है बड़े-बड़े कंपनी के सीईओ गायब हो रहे हैं, बड़े-बड़े कंपनी के सीईओ लापता हो रहे हैं। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे बैंकिंग सेक्टर में देखने वाला है, देश की प्रमुख वेल्थ मैनेजमेंट कंपनी ने पिछले हफ्ते कहा था कि वह अपना पूरा बिल चुकाने की स्थिति में नहीं है। तो आप समझ सकते हैं ये देश की सबसे प्रमुख वेल्थ मैनेजमेंट कंपनी है। तो आप समझ सकते हैं कि इन्होंने अपना कर्ज, अपना बिल ये एक पर्टिकुलर चाइना से ही नहीं लिया है, बहुत सारी कंपनियों से लेते हैं वर्ल्ड की। तो ऐसे में इस ग्रुप से जुड़ी कंपनियों के कई अधिकारी पिछले कुछ दिनों में लापता हो चुके हैं। और आपको पता होना चाहिए चाइना में जीडीपी का पार्टिसिपेशन रियल एस्टेट का 25% है। तो आप समझ सकते हैं पूरी इकॉनमी इनकी देखिएगा संकट में आने वाली है। और चाइना की इकॉनमी से आईएमएफ को और वर्ल्ड बैंक को इतनी उम्मीद है कि वहां पे वो ग्लोबल इकॉनमी में सपोर्ट करेंगे, जबकि चाइना की खुद की स्थिति ऐसी है कि उनका रियल एस्टेट सेक्टर एकदम डंप होता चला जा रहा है, एकदम लगातार गिरता चला जा रहा है, धीरे धीरे दूसरे सेक्टर्स को भी अपनी चपेट में लेना शुरू कर दिया है। यानी कि इससे जुड़े सेक्टर लाइक मेटल, आपको पता है मेटल होता है, सीमेंट होता है, और भी देखिएगा इतने इंटीरियर्स होते हैं, तो वो सारी चीज़ें, बैंकिंग सबसे बड़ा कोरिलेट, चूंकि फाइनेंस के बिना तो आप देखिएगा रियल एस्टेट में प्रवेश कर नहीं सकते। तो आप समझ सकते हैं कि इसका पहला शिकार तीन ट्रिलियन डॉलर का शैडो बैंकिंग सेक्टर हुआ है। तो आप समझ सकते हैं तीन ट्रिलियन डॉलर, आप समझ सकते हैं कितनी बड़ी बात मैं कह रहा हूं कि इंडिया की इकॉनमी फोर ट्रिलियन डॉलर पे वर्ल्ड कप वाले दिन पहुंची थी, तो तीन ट्रिलियन डॉलर जो इनका बैंकिंग सेक्टर है उसको चपेट में ले लिया है। तो आपको पता है कि अगर ऐसी कोई कंपनी फिर से देखिएगा कोलैप्स होती है तो उसका इंपैक्ट पूरे के पूरे stock market पे देखने को मिलेगा। अब आगे बढ़ते हैं तो आगे आप देख सकते हैं कि कई तरीके के देखिएगा इनके अधिकारी गायब हो चुके हैं जिनके नाम आपको देखने को मिल रहे हैं। आगे अगर आप देखेंगे एक दर्जन से ज्यादा अधिकारी पूरी तरीके से लापता हो चुके हैं और ये सबसे बड़ी वेल्थ मैनेजमेंट कंपनी है। और अगर आप देखेंगे चीन के राष्ट्रपति लगातार इकॉनमी को देखिएगा पकड़ मजबूत बनाने के लिए निजी कंपनियों पे सख्ती भी कर रहे हैं, तो आप समझ सकते हैं कि और निजी कंपनियां भी प्रॉब्लम में आ सकती हैं। ये सीएनएन की अपडेट है, अगर किसी को आर्टिकल चाहिए तो आप देख सकते हैं सी ई सी एन एन बिजनेस पे जाके। More executive go missing in China, देखिए आप समझ सकते हैं this time linked in to troubled shadow bank. तो आपको पता है शैडो बैंक तीन ट्रिलियन डॉलर एक देखिएगा साख पे लगी हुई है, और अगर ऐसा कुछ भी होता है तो चाइना की इकॉनमी बहुत बुरी तरीके से इंपैक्ट होगी। और आपको पता है अगर ये इंपैक्ट होगी तो इससे हमारे किस सेक्टर पे इंपैक्ट पड़ेगा, तो पहला सेक्टर होगा मेटल, ये आपको याद रखना है। मेटल के बाद ऑयल एंड गैस, आपको पता है वर्ल्ड कंज्यूमर डिमांड, फिर बैंकिंग सेक्टर। तो ये ऐसे सेक्टर हैं जो वर्ल्ड को प्रॉब्लम में डाल सकते हैं ड्यू टू दिस इवेंट. तो फोकस करिएगा, be cautious. Thank you so much.